Science and education world में आपका स्वागत है दोस्तों। दोस्तों मैं आशुतोष व्यास ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की सीरीज में आज आपके लिए लेकर आया हूँ important question of organic chemistry for NEET and JEE. दोस्तों ये वो क्वेश्चन है जो नीट एंड जेई में अधिकतर पूछे जाते हैं और इनके पूछने का बस तरीका अलग है, वो भी मैं आपको बता दूंगा, और इनको सोल्व कैसे करना है, इनको सोल्व करने की शॉर्ट ट्रिक क्या है वो भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा, ताकि आप ज़्यादा टाइम में मतलब अधिक से अधिक क्वेश्चन आप सोल्व कर सकें। तो चलो चलते हैं अपने क्वेश्चन पे। तो दोस्तों जो अपना पहला क्वेश्चन वो कह रहा था correct order of the basic strength of methyl substituted amine in aqueous solution. देखो दोस्तों यहाँ ये क्या है, अपने को इसका जो ऑर्डर पूछ रहा है। तो दोस्तों मैंने ये आपको जो अमाइंस करवाए हैं उसमें मैंने ये पूरा का पूरा वीडियो बना रखा, आप वो जाके देखें, आपको ये समझ में आ जाएगा कि इसको सोल्व कैसे करना है। तो अब हम इसके आंसर पे चलते हैं। तो दोस्तों जो इसका जो आंसर होगा वो होगा ए। ए इसका आंसर होगा, उसका रीजन है, उसका रीजन मैं आपको बताऊंगा। ए इसका आंसर होगा, इसका आंसर ए इसलिए होगा, देखो कि जब भी जो मिथाइल अगर सब्स्टिट्यूट हो तो अगर जो अपना नाइट्रोजन है उसके अगर तीनों और क्या हो, मिथाइल ग्रुप जुड़ा हो, तो इससे क्या होता है, स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से ये क्या कर पाता है, बॉन्ड नहीं बना पाता है, इसलिए इसकी बेसिक स्ट्रेंथ सबसे कम हो जाती है। और जो एक वन सब्स्टिट्यूटेड मिथाइल यानी एक ही लग रहा है, तो इसमें क्या है कि इसके प्लस आई इफेक्ट की वजह से या नाइट्रोजन के माइनस आई इफेक्ट की वजह से इसका क्या हो, क्या होता है कि नाइट्रोजन मतलब जो टर्सरी सब्स्टिट्यूटेड मिथाइल से तो इसका बेसिक स्ट्रेंथ ज़्यादा होता है, लेकिन अगर मैं बात करूं कि डाई सब्स्टिट्यूटेड या डाई मिथाइल सब्स्टिट्यूटेड जो अमाइन है उससे इसका कम होता है, क्योंकि यहाँ पर जो मिथाइल ग्रुप है उसका जो प्लस आई इफेक्ट लगता है उसकी वजह से भी यहाँ नाइट्रोजन की जो बेसिक स्ट्रेंथ है वो बढ़ जाती है। इसीलिए यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो बेसिक स्ट्रेंथ होगी वो डाई सब्स्टिट्यूटेड की होगी, ठीक है, फिर वन की होगी, फिर आपके टर्सरी की होगी, ठीक है। तो ये आप हमेशा याद रखें, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों इसी तरीके से क्वेश्चन सॉल्व होंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये कह रहा था major product of following reactions. दोस्तों अपने को क्या है, ये जो रिएक्शंस है, ये रिएक्शंस मैंने सोल्व करवाई है, ये रिएक्शंस है थैलिक एसिड की। जब भी अमोनिया के साथ रिएक्शंस होती है तो आपको यहाँ पे थैलीमाइड्स प्रोडक्ट के रूप में मिलता है, यानी ओवरऑल रिएक्शंस कैसे होती है उस पर चलते हैं, फिर चलेंगे हम इनके ऑप्शंस पे। देखो होता क्या है, जब भी यह है आपका थैलिक एसिड, ठीक है, अब इसकी रिएक्शन हो रही है अमोनिया के साथ। अब अमोनिया के साथ अब इसकी रिएक्शन होगी तो यहां पर अमोनियम थैलम थैलाइड सोल्ट्स मिलेगा अपने को कुछ इस तरीके से, NH4 फिर CONH4। अब जब हम इसका क्या करेंगे, वाटर हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो यहां पर अपने को मिल जाएगा ये, ठीक है, CONH2, CONH2। अब अगर हम इसकी स्ट्रॉन्ग हीटिंग करेंगे, स्ट्रॉन्ग हीटिंग करेंगे तो क्या होगा, यहां पे ये अपने को थैलेमाइड CO CONH ये अपने को प्रोडक्ट के रूप में मिलेगा। अब हम देखते हैं कि हमारा थैलेमाइड कहाँ है, ऑप्शन में चलते हैं फिर से। तो देखो ये तो बनेगा ही नहीं, ठीक है, तो ये रहा आपका थैलेमाइड यानी टू, ये आपका थैल, यहाँ पे इसको थैलेमाइड्स बोलते हैं। याद रखें जब भी थैलिक एसिड्स की रिएक्शंस अमोनिया के साथ होगी और स्ट्रॉन्ग हीटिंग अगर एरो के ऊपर लिखा है तो आपका थैलेमाइड ही प्रोडक्ट बनेगा। ओके, अब चलते हैं हमने नेक्स्ट क्वेश्चंस पे। दोस्तों ऐसे हम क्वेश्चंस को सोल्व करते हुए जाएंगे, ठीक। अब ये कह रहा है कि an alkene A on reactions with O3, यानी कि ओजोन के साथ जब रिएक्शंस हो रही है, कोई एल्कीन है जिसकी, तो प्रोपेन और एथेनॉल अपने को क्या मिल रहा है, प्रोडक्ट के रूप में मिल रहा है। तो ये अपने को कह रहा है कि भी तुम एल्कीन ए फाउंड करो, क्योंकि यहाँ पे जब उसकी HCl से रिएक्शंस होगी तो मेजर प्रोडक्ट बी बनेगा। तो मेजर प्रोडक्ट बी क्या बनेगा, अगर हमें मेजर प्रोडक्ट बी चाहिए तो हमें पहले यह पता होना चाहिए कि मेजर प्रोडक्ट ए क्या है। अब उसने अपने को बता, बताया कि एथेनॉल एंड प्रोपेनोन, अरे प्रोपेनोन मतलब एसीटोन, यानी कहने का मतलब है एसीटोन बनने का मतलब यह है कि भैया जो कार्बन है ना वो कुछ इस तरीके से डबल बॉन्ड के साथ जुड़ा हो, ये आपका सी एच थ्री, ये आपका सी एच थ्री और ये आपका C H C H three, ये सिचुएशन होगी तभी तो यहाँ पे एथेनॉल बनेगा और यहाँ पे आपका क्या बनेगा भाई, यहाँ पे तो बन जाएगा आपका प्रोपेनॉन और यहाँ पे बन जाएगा आपका एथेनॉल, ठीक है, यही बनेगा। आप रिएक्शंस करके देख लो, अगर आप देखो अपन इसको करके देख लेते हैं, चलो भी करके देखने में अपने को फायदा है। देखो अब मैं इसमें क्या करूंगा, जैसे मैंने इसकी ओ थ्री से इसकी रिएक्शंस करवाई, मैं कह, या मैं कहूँ कि भी मैंने इसका ओजोनोलाइसिस करवाया, तो मेरा कुछ प्रोडक्ट इस तरीके से बनेगा ना, S three C, S three C C, ये मेरा सी और ये मेरा O, sorry C H C H three, और यहाँ पर कुछ इस तरह से ऑक्सीजन लगेगी, ठीक है, यहाँ पर ये ऑक्सीजन और ये हो जाएगा इसका यहाँ से ओजोनोलाइसिस। जैसे यहाँ से इसका ओजोनोलाइसिस कंप्लीट हुआ और आपको प्रोपेनोन और प्रोडक्ट देखने को मिल जाएंगे। इसका मतलब आपका जो ए होगा वो होगा एच थ्री सी H three C और C double bond C H C H three, ये होगा आपका ए। अब मैं इसकी एच सी एल से रिएक्शन करवाऊंगा तो यहाँ पे लगेगा एस, जब भी मैं इसकी एच सी एल से रिएक्शन कराऊं प्लस एच सी एल, तो यहाँ पे ये सी एल माइनस और प्लस टू में टूटेगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, ये जो H three C H three C दोनों सॉरी मिथाइल ग्रुप है ना, वो मिथाइल ग्रुप क्या करेंगे, वो मिथाइल ग्रुप के इलेक्ट्रोमेरी इफेक्ट से ये जो डबल पाई बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ पर ट्रांसफर होंगे, तो ये तो होगा माइनस और ये होगा पॉजिटिव। तो अब जो एच सी एल माइनस तो एड होगा यहाँ और एच होगा एड, यानी मेरा प्रोडक्ट क्या बनेगा, मेरा प्रोडक्ट बनेगा ये, देखो ये होगा मेरा मिथाइल, ये मेरा मिथाइल, ये मेरा कार्बन, और यहाँ पे जुड़ जाएगा सी एल, यहाँ पे जुड़ जाएगा C H two C S three, ठीक। अब चलो अपन देखते हैं कि भी अपना आंसर, चलो आंसर चेक करते हैं कि भी कहाँ पे ये मिल रहा है। यानी अब इसको हम पहले इसका नेम देख लेते हैं। तो ये है देखो वन टू थ्री फोर, यानी two methyl, two methyl sorry two chloro two methyl butane. चलो देखते हैं कहाँ पे है टू मिथाइल, देखो ये रहा। सबसे पहले अपन देखते हैं यहाँ पे है क्या, यहाँ पे नहीं, ये नहीं बनेगा, देखो ये भी नहीं बनेगा, ठीक है। अब अपन चलते हैं, ये देखें ये भी नहीं बनेगा, तो कौन सा बनेगा, तो अब बनेगा अपना ये वाला, देखो two methyl so two chloro two methyl butane, तो अपना आंसर थर्ड यहाँ पे सही होगा, ठीक है। अब चलते हैं अपन नेक्स्ट पे, देखो ऐसे सोल्व करते जाएंगे, ठीक है। आपको रिएक्शंस पता होनी चाहिए, ये सारे के सारे मैंने सोल्व करा। अब ये कह रहा है among the following reaction that proceed through an electrophilic substitution, यानी इलेक्ट्रॉन्स नहीं प्रतिस्थापन। याद रखना इलेक्ट्रॉन्स नहीं प्रतिस्थापन जब भी कह रहा है तो वहां पे जो यहां पे देखो सब में क्लोरीन ऐड हो रहा है, तो यहां से क्लोरीन वो Cl plus यानी क्लोरेनियम आयन प्रोड्यूस होना चाहिए, तभी आपका इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होगा। अगर Cl minus रहेगा, Cl minus मतलब उसके पास पहले ही इलेक्ट्रॉन है तो वो इलेक्ट्रॉन लेने थोड़ी जाएगा, है इलेक्ट्रॉन लेने तो तभी जाएगा कि जब वो Cl plus position में होगा, और Cl plus को हम क्लोरेनियम आयन बोलते हैं। तो अब यहाँ पे इस रिएक्शंस में देखते हैं, तो देखो ये Cl N two plus Cl minus में है, तो यानी अपना ये तो कैंसिल है, इसको वो ऑप्शन से कर सकते हैं। चलो सेकंड पे चलते हैं। देखो सेकंड को आप देखो Cl2 Cl2, अरे यार ये क्लोरोबेंजीन बनने की रिएक्शंस है, और क्लोरोबेंजीन रिएक्शन इसको हेलोजिनेशन बोलते हैं। हेलोजिनेशन रिएक्शंस ही जो होती है वो इलेक्ट्रॉन सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है, और ये बेंजीन का तो क्या है क्वालि, क्वालिटी है, बेंजीन की प्रॉपर्टी है कि वो इलेक्ट्रॉन सब इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन देता है। तो आपका सीधा सा आंसर या आंख मूंद के आप टू को सही कर लो, क्योंकि इधर बेंजीन है और बेंजीन हमेशा से ही इलेक्ट्रॉन फिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देता है। अगर मैं, मैं अगर नीचे वाले ऑप्शंस को देखूं तो यहाँ यूवी लाइट आ रहा, सी एल टू आ रहा, अरे भैया ये तो फ्री रेडिकल हो गया, ये तो होना ही नहीं है। और यहाँ पे देखो एच सी एल, तो एच और ये आपका सी एल माइनस, तो सी एल माइनस आ गया, सी एल माइनस का मतलब तो यहाँ न्यूक्लियोफिलिक हो गया, ठीक है। तो आपका ऑप्शन टू सही है। देखो अपन ऑप्शन से भी क्वेश्चंस को कर सकते हैं अगर अपने को रिएक्शंस अच्छी तरीके से उनका मैकेनिज्म पता हो। अगर आपको ये सब चीजें हैं तो मैंने वीडियोस बना रखे हैं, वहां जाके आप देख लो पहले, तब जाके आप इनको कर पाओगे, ठीक है। अब चलते हैं अपन अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये कह रहा था most suitable reagent for the following conversation. यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एल्काइन से एल्कीन बन रहा है लेकिन सिस बन रहा है। अब मैं आपको पहले ही बता दूं कि सिस और ट्रांस दो एल्कीन बनते हैं और इनसे रिलेटेड क्वेश्चन हर साल नीट और जेई में कंफर्म पूछा जाता है। पूछने का तरीका अलग हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे हो सकता है कि वो रिएजेंट लिख के आपको पूछ ले कि भाई प्रोडक्ट क्या होगा। अब इसने डायरेक्ट प्रोडक्ट पूछा और आपको रिएजेंट बन, बना दिया। तो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूं सीधा सा ऑप्शन में ही कि जब भी सोडियम और लिक्विड एन एच थ्री यूज होगा तो हमेशा ही ट्रांस प्रोडक्ट बनेगा, ये चीज आप रट लो इसको तो। और लिंडलार रिएजेंट या H two P D C quinoline, ये जब भी होगा ये हमेशा से ही सिस प्रोडक्ट बनाएगा। इसको या यहाँ पे या तो लिंडलार रिएजेंट लिख देगा या वो यहाँ पे एच टू पैलेडिनियम कार्बन और क्विलिनोन ये लिख देगा। अगर ये चीज भी लिखी हुई तो इस ये क्या करेंगे भैया, ये हमेशा से ही सिस प्रोडक्ट बनाएंगे। ये चीजें आप याद कर लो, ये हर साल पूछते हैं। तो यहां पे अपना आंसर क्या है, अभी सिस कह रहा ना, तो अपना आंसर टू सही है, ये चीज आप याद रख लो, ठीक है। अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मैं एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें हर रिएजेंट का कौन सा रिएजेंट क्या वर्क करता है, वो वीडियो मैं आपके लिए बहुत जल्द ले आने वाला हूं, जो नीट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जेई के लिए भी, कि कौन सा रिएजेंट क्या वर्क करता है, उस पर वर्क चल रहा है, उसकी जो पूरे के पूरे नोट्स तैयार हो रहे हैं, जब भी वो तैयार होंगे वो वीडियो मैं आपकी डाल दूंगा, नीट एग्जाम से पहले कंफर्म डाल दूंगा, वो आपको मजा आ जाएगा, आप उसको देखना, ठीक है। अब ये कह रहा था structure of intermediate and in following reactions, यानी ये फॉलोइंग रिएक्शंस में इंटरमीडिएट पूछ रहा है। अरे भैया अगर आपने मेरे वीडियोस देखे हो तो मैंने नेम रिएक्शंस में फिनोल की प्रिपरेशन मैंने क्यूनोन से बता रखी है, तो ये क्यूमीन ही तो है, सॉरी क्यूमीन से बता रखी है। अरे आइसोप्रोपाइल बेंजीन मतलब क्यूमीन, और क्यूमीन से फिनोल की फिनोल बनाना इसकी इंडस्ट्रियल मेथड है, इसको आप क्यों बोल रहे हो? तो ये यहाँ पे इंटरमीडिएट पहुंच रहा है, तो हमेशा से आपको पता होना चाहिए कि क्यूमीन हाइड्रोपरोक्साइड इसमें एज ए इंटरमीडिएट बनता है, यानी ये ये क्या है, ये ये है आपका क्यूमीन हाइड्रोजन पेरोक्साइड। ये हमेशा से ही क्या बनता है, किसके रूप में बनेगा, ये हमेशा से ही ये बनेगा आपके इंटरमीडिएट में। और ये क्या है, इसकी इंडस्ट्रियल में है। अब ये कैसे बना, देखो यहाँ बताऊंगा तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा वीडियो, मैं इसका लिंक दे दूंगा, आप वहाँ जाके देख लेना, ठीक है। यहाँ पे आपका आंसर ये होगा इसका इंटरमीडिएट। और ये इंडस्ट्रियल रिएक्शन है, ये बहुत फायदे हैं क्योंकि इसमें क्या होता है कि साथ में एसीटोन बनता है, तो फिनोल भी बन गया, एसीटोन भी बन गया, यानी कम खर्चे में दो प्रोडक्ट बन गए, इसीलिए बहुत ज़्यादा प्रॉफिट वाली इंडस्ट्रियल मेथड है, इसलिए बहुत ज़्यादा यूज होती है फिनोल को बनाने के लिए। तो इसका वीडियो में का लिंक मैं दे दूंगा, आप वहां जाके देख लेना। वैसे भी जो जो भी यहाँ रिएक्शंस हुई उन सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां जाके आप इसकी मैकेनिज्म आराम से देख ले, ताकि आप आराम से उस वीडियोज़ को बना सको, मतलब उन वीडियोज़ को देख के आप इनको सोल्व कर सको और फ्यूचर में ये क्वेश्चंस आपके गलत ना हो और आप अच्छे से स्कोर कर पाएँ। अब ये कह रहा था number of sigma and pi bond in pent two ene yne, यानी पेंट टू आइन में आपको क्या है, सिग्मा और पाई बॉन्ड बनाने हैं। तो चलो अपन बनाते हैं यहाँ पे पेंट टू इन फोर आइन, यानी पेंट यानी कि पांच कार्बन, एक दो तीन चार और ये पांच। अब वो कहना टू इन आइन यानी टू और ये फोर, ठीक है। अब यहाँ पे बाकी में आप क्या लगा दो, हाइड्रोजन लगा दो, नहीं यहाँ पे नहीं लगेगा, सीधे यहाँ पे लगेगा, और सॉरी एक ही लगेगा, और यहाँ पे क्या लगेगा आपके एच, ठीक है। तो अब ये हो गया आपके। अब अपन गिनते हैं, देखो one two three four five six seven eight nine ten, यानी यहाँ टेन तो हो गए सिग्मा और वन टू थ्री और थ्री हो गए पाई। एक बात हमेशा याद रखना, जो ट्रिपल बॉन्ड होता है उसमें दो पाई बॉन्ड होते हैं और जो डबल बॉन्ड होता है उसमें एक पाई बॉन्ड होता है। तो यहाँ तीन तो ट्रिपल और टेन यहाँ पे सिग्मा। अब एक बात आप याद रखना, मैं आपको बताता हूं यहाँ पे ट्रिक कैसे। देखो इसने क्या पूछा, फोर इन टू इन और फोर आइन, यानी यहाँ पे एक तो क्या है डबल बॉन्ड है और एक क्या है यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड है, तो यानी एक और दो, दो और तीन, यानी तीन पाई हो गए। तो आप सबसे पहले इसमें देखो तीन पाई का, तो तीन पाई यहाँ पे, यहाँ पे पाँच है, नहीं यहाँ पे दो है, यहाँ पे जीरो, यानी कि यही आपका ट्रिक लगाते हैं तो ये क्वेश्चन यही आपका सोल्व हो रहा होता, ठीक है। यानी आप इसको ट्रिक से भी सोल्व कर सकते हो। तो ऐसे करके यहाँ कंप्लीट होते हैं और हम इसी सीरीज में और आगे ऐसे ही वीडियोज आते रहेंगे। इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को ऑन कर दे ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। इसी के साथ ये वीडियो यहीं कंप्लीट होता है। अच्छा लगे तो लाइक करें और जो NEET की तैयारी कर रहे हैं उन्हें शेयर करें। सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.